दोस्तों, अगर आप भी रविचंद्रन अश्विन को खतरनाक गेंदबाज मानते हैं तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, पहले टेस्ट के बाद अब दूसरे टेस्ट में भी शमी और अश्विन ने अपनी गेंदबाजी से ढाया कहर। जी हां दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ दिल्ली के मैदान पर पहले ही दिन भारतीय गेंदबाजों ने अपना विकराल रूप दिखाया। मोहम्मद शमी और रविचंद्रन अश्विन ने अपनी जबरदस्त गेंदबाजी करते हुए इस कदर कहर बरपाया जिसके सामने ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाजी क्रम तहस नहस हो गया। तो आखिरकार कैसे मोहम्मद शमी और रविचंद्रन अश्विन के तूफान के सामने ऑस्ट्रेलियाई बल्लेबाज बेबस दिखाई दिए, ये तो हम आपको बताएंगे ही, साथ ही साथ इस रोमांचक मुकाबले की पूरी हाईलाइट का वीडियो भी दिखाने वाले हैं, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखें। लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है, रविचंद्रन अश्विन, मोहम्मद शमी और रविंद्र जडेजा में से कौन खतरनाक गेंदबाज है? अपने जवाब कमेंट में जरूर बताइए। दोस्तों, भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच पहले टेस्ट के समाप्त हो जाने के बाद दूसरा टेस्ट दिल्ली के मैदान पर खेला जा रहा है, जहां पहले ही दिन भारतीय टीम से बेहतर प्रदर्शन करते हुए हर किसी को हैरान कर दिया है। इस मुकाबले में एक बार फिर से विरोधी टीम के कप्तान पैट कमिंस ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी का फैसला किया, जहां पर ऑस्ट्रेलिया की टीम दो बदलावों के साथ मैदान पर उतरी थी। तो वहीं भारतीय टीम में मात्र एक बदलाव सूर्य कुमार यादव की जगह पर श्रेयस अय्यर को खिलाकर किया गया। तो वहीं विरोधी टीम की तरफ से पारी की शुरुआत करने का काम सलामी जोड़ी डेविड वार्नर और उस्मान ख्वाजा ने किया। तो वहीं भारत की तरफ से गेंदबाजी की शुरुआत बेहतरीन गेंदबाज मोहम्मद शमी ने की, जहां पर मोहम्मद शमी ने पहली ही गेंद खराब दिशा में डाल दी और बाएं के रूप में विरोधी टीम को चार रन मिल गए। इसी के साथ विरोधी टीम का खाता भी खुल गया। तो वहीं दूसरी तरफ से गेंदबाजी करने के लिए आए मोहम्मद सिराज के सामने उस्मान ख्वाजा ने चौका लगाकर अपना खाता खोला। तो वहीं दोनों बल्लेबाजों ने मिलकर संभल कर बल्लेबाजी की, जहां पर मोहम्मद सिराज ने अपनी खतरनाक बाउंसर से हर किसी को हैरान किया। इसी बीच रविचंद्रन अश्विन को ग्यारहवें ओवर में उस्मान ख्वाजा ने अपने और अपनी टीम का पहला छक्का लगाया, जिसके बाद चौदहवें ओवर में आखिरकार डेविड वार्नर ने अपना रौद्र रूप दिखाया और शमी को तीन चौके ठोके, जिसके बाद भारतीय टीम के भी होश उड़ गए थे और ऑस्ट्रेलिया की टीम पचास रन भी पूरे कर चुकी थी। लेकिन इसी बीच वापसी करते हुए सोलहवें ओवर में शमी ने ईंट का जवाब पत्थर से दे दिया और इसी बीच मोहम्मद शमी ने डेविड वार्नर को विकेटकीपर के हाथों कैच आउट करा दिया। दरअसल डेविड वार्नर ने चौवालीस गेंदों पर तीन चौके की मदद से पंद्रह रन बनाने के बाद विकेटकीपर श्रीकर भरत के हाथों मोहम्मद शमी की लहराती हुई गेंद पर कैच आउट हो गए, जिसके बाद बल्लेबाजी करने के लिए मार्नुस लाबुशने आते हैं, जहां पर इन्होंने उस्मान ख्वाजा के साथ मिलकर ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी शुरू कर दी, जहां आगे आने वाले ओवर में दो दो चौके दोनों बल्लेबाजों ने मिलकर लगाए और इसी बीच ताबड़तोड़ बल्लेबाजी को देखकर भारतीय टीम के गेंदबाजों को अंदेशा हो गया कि जल्दी ही उन्हें विकेट मिलने वाला है, जहां पर रविचंद्रन अश्विन ने इक्यानवे रन के स्कोर पर विरोधी टीम को दूसरा झटका दे दिया। इस बीच रविचंद्रन अश्विन ने मार्नुस लाबुशने को अपनी फिरकी में विकेट के सामने फंसा लिया। अंपायर ने पहले लाबुशने को आउट नहीं दिया था, लेकिन भारतीय टीम ने अंपायर के फैसले को चुनौती दी और गेंद का बल्ले के साथ कोई संपर्क नहीं हुआ था।
अंपायर को अपना फैसला बदलना पड़ा और लाबुशने पवेलियन लौट गए। उन्होंने ख्वाजा के साथ इकतालीस रनों की साझेदारी की और इस बीच मार्नुस लाबुशने ने 25 गेंदों पर चार चौके की मदद से 18 रन बनाकर एलबीडब्ल्यू आउट होकर अपना विकेट दे दिए, जिसके बाद बल्लेबाजी करने स्टीव स्मिथ आते हैं। तो वहीं स्टीव स्मिथ भी आज ज्यादा देर क्रीज पर नहीं टिक पाए और अपनी दूसरी ही गेंद पर यानी इसी ओवर की अंतिम गेंद पर रविचंद्रन अश्विन की फिरकी में फंस गए और विकेटकीपर के हाथों कैच आउट हो गए। स्टीव स्मिथ ने दो गेंदों पर एक भी रन नहीं बनाया, जिसके बाद अब बल्लेबाजी करने के लिए ट्रेविस हेड आए हुए थे और इस बीच दूसरी तरफ से बल्लेबाजी कर रहे उस्मान ख्वाजा ने इकहत्तर गेंदों पर अपना अर्धशतक चौबीसवें ओवर में पूरा किया। उस्मान ख्वाजा का ये बीसवां अर्धशतक है और इसी के साथ पहले दिन का खेल समाप्त हुआ और भारत के सामने ऑस्ट्रेलिया ने 25 ओवर में चौरानवे रन तीन विकेट के नुकसान पर बनाए हैं। इसके बाद जब दूसरे सत्र का खेल प्रारंभ हुआ तो गेंदबाजी करने के लिए मोहम्मद सिराज आते हैं, जहां पर उनको एक बेहतरीन चौका ट्रेविस हेड ने लगा दिया था। लेकिन इसके बाद और भी ज्यादा खतरनाक बल्लेबाजी हेड के बल्ले से देखने को मिली, जहां पर अट्ठाईसवें ओवर में ऑस्ट्रेलिया की टीम ने 100 रनों का आंकड़ा भी छू लिया और एक मिली जुली शुरुआत इस मुकाबले में देखने को मिली। इसी बीच इकतीसवें ओवर में रविचंद्रन अश्विन ने ट्रेविस को काफी ज्यादा परेशान किया, लेकिन ट्रेविस ने ईंट का जवाब पत्थर से देते हुए सामने की तरफ लंबा छक्का लगाकर भारतीय टीम को हैरान कर दिया था। और इसी बीच अगले ओवर में गेंदबाजी करने के लिए मोहम्मद शमी ने भारतीय टीम को चौथा विकेट 108 रन के स्कोर पर दिला दिया। जी हां दोस्तों, शमी ने बत्तीसवें ओवर की दूसरी गेंद पर ट्रेविस को चारों खाने चित कर दिया, जहां पर ट्रेविस हेड स्लिप में खड़े केएल राहुल के हाथों कैच आउट हो गए। आपको बता दें, ट्रेविस हेड ने 30 गेंदों पर एक चौके और एक छक्के की मदद से 12 रन बनाए थे। इसके बाद बल्लेबाजी करने के लिए पीटर हैंडस्कॉब आए थे, जहां पर चौंतीसवें ओवर में पीटर हैंडस्कॉब ने शमी को लगातार दो चौके लगाए और इसी बीच उस्मान ख्वाजा अब ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी शुरू करते हुए दिखाई देने लगे, जहां पर हर एक गेंदबाज के सामने उन्होंने बेहतर प्रदर्शन किया। इसी बीच उनतालीसवें ओवर में रविंद्र जडेजा के सामने उस्मान ख्वाजा ने ताबड़तोड़ बल्लेबाजी कर दी, जहां पर उन्होंने लगातार दो गेंदों पर दो चौके ठोक दिए, तो वहीं ओवर में तीन चौके लगाते हुए बारह रन बटोर लिए, जिसके बाद गेंदबाज के भी होश उड़ गए थे। और इसी के साथ भारतीय टीम के सामने ऑस्ट्रेलिया की टीम ने 40 ओवर में 146 रन चार विकेट के नुकसान पर बना दिए हैं। और जिस अंदाज से उस्मान ख्वाजा बल्लेबाजी कर रहे थे, उसके अनुसार उस्मान ख्वाजा जल्द से जल्द अपना शतक पूरा कर लेंगे। तो वहीं भारतीय टीम के गेंदबाज वापसी करते हुए ऑस्ट्रेलिया की टीम को जल्दी आउट करने की कोशिश करेंगे और आज ऑस्ट्रेलिया को साढ़े तीन सौ रन के आसपास ऑल आउट कर देंगे। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है ऑस्ट्रेलिया की टीम कितने रन पर ऑल आउट हो जाएगी? हमें अपने जवाब कमेंट में जरूर बताइए और ऐसे ही शानदार खबरों के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को। वीडियो अच्छी हो तो इसे लाइक जरूर करें।